नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नई वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप सिस्टम ऐप्स को किस तरह से अपडेट कर सकते हैं। सिस्टम ऐप्स का मतलब होता है कि जैसे डायलर हुआ, आपका मैसेज हुआ, तो बहुत सारे सिस्टम के एप्लीकेशंस होते हैं जो काम नहीं करते हैं प्रॉपर, तो आप किस तरह से अपडेट कर सकते हैं। देखो, अपडेट करने के लिए ना आपको अपने मो-, मोबाइल में सिक्योरिटी नाम का एक एप्लीकेशन होता है, उस पर जाना होता है। आपको मैं वापस से दिखाता हूँ, कुछ इस टाइप का एक आइकन होगा, उस पर जाना है। ओके, और इस पे जाने के बाद आप ऐसे जाओगे, ऐसे स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पे मैनेज ऐप्स का ऑप्शन मिल जाएगा। कहीं भी मैनेज ऐप्स पे जाओगे तो आपको यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन मिलेगा, अपडेट्स पे चले जाओगे। ओके, जैसे ही आप अपडेट्स पे जाओगे, यहाँ पे आपको यहाँ पे व्यू ऑल का ऑप्शन मिलेगा। तो आप देख सकते हो कि ये सारे अदर एप्लीकेशन हैं बाहर के, जो कि आपके मोबाइल में इंस्टॉल्ड हैं, और यहाँ पे आपके सिस्टम एप्लीकेशंस हैं, है ना। तो आप चाहो तो यहाँ पे अपडेट ऑल पे क्लिक करके सारे को ही आप एक क्लिक में अपडेट कर सकते हो, और आप चाहो तो मैनुअली कर सकते हो। तो यहाँ पे जैसे कि एफएम रेडियो का अपडेट आया हुआ है, तो आप ऐसे कर दोगे तो ये अपडेट होने लग जाएगा। आप चाहो तो इमोजी कीबोर्ड या वॉलपेपर, अब वॉलपेपर को आप अपडेट करोगे तो जो नए वॉलपेपर्स हैं वो आपके ऐड हो जाएंगे। सिस्टम लॉन्चर को अगर अपडेट कर देते हो तो एक नया लॉन्चर आ जाता है, जिसमें जैसे कि आपका लॉन्चर क्रैश व्रैश हो रहा होता है ना, नो रिस्पॉन्ड कर रहा होता है, तो आप अपडेट कर दो, ठीक है, तो आपका लॉन्चर भी अपडेट हो जाता है। इसी तरह से पैकेज इंस्टॉलर होते हैं, तो जैसे बहुत सारे बग वग आपका सिस्टम प्रॉपर काम नहीं करता है, थीम में अगर आपको लगता है कुछ कमी है तो आप अपडेट कर लेना, ठीक है। या फिर ऑल क्लिक यहाँ पे सिस्टम सर्विस प्लगइन्स होते हैं तो ये अपडेट कर लेना है। मैनुअली भी कर सकते हो एक एक को, या फिर जिसको नहीं करना है उसको इग्नोर कर सकते हो। जैसे कि मान के चलो कि मुझे इसको नहीं करना है, ये जो चीज़ है इसको नहीं करना है, तो इस पर मैं कर लेता हूँ इग्नोर दिस टाइम, इसको नहीं करना है तो इग्नोर दिस टाइम कर लेता हूँ। ओके, और यहाँ पे अब मैं अपडेट पे ऐसे क्लिक कर दूंगा तो ये अपडेट ऑल, तो सारे ऐप यहाँ पे अपडेट होने लग जाएंगे। ओके, बाकी यहाँ पे आपके इग्नोर्ड ऐप आ जाते हैं कि किस एप्लीकेशन को आपने इग्नोर कर रखा है, और यहाँ पे अपडेट हिस्ट्री आ जाती है। तो अभी अपडेट हो रहा है तो थोड़ा सिस्टम यहाँ पे स्लो हो गया है। तो इस तरह से आप एक क्लिक में सारे सिस्टम ऐप्स को अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ आपको, ये सारे हैं। अब जिसको आपको अगर कट करना है बीच में तो आप चाहो तो यहाँ पे एम आई पे को नहीं चाहिए अगर, तो ये मैं डिलीट कर देता हूँ नॉर्मली इस तरह से, है ना। तो इस तरह से सिस्टम ऐप्स को अपडेट कर लोगे। जैसे ही अपडेट्स होंगे आपके फीचर्स और जो आपके क्रैश वगैरह का प्रॉब्लम था ये भी फिक्स हो जाएगा। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।